जैसा कि आप सभी लोग पता है कि बीपीएससी की तरफ से बीपीएससी टीआरई थर्ड का आपका एग्जाम 15 मार्च 2024 को जो है कंडक्ट करा जाएगा, जो कि मुश्किल से आपके पास यहाँ पर पाँच दिन से भी कम जो है उस समय बचे हुए, क्योंकि सबका एग्जामिनेशन सेंटर बीपीएससी की तरफ से आपका ठीक ठाक दूर जो है आपका भेजा है। तो लगभग एक आध दो दिन पहले ही आप लोग को यहाँ पर जिस भी जिले में आपके एग्जामिनेशन सेंटर हैं उस जिले के लिए आप लोग को यहाँ पर जो है घर से निकलना होगा। बाकी बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जिनको यहाँ पर दो से तीन दिन पहले ही आप लोग को जो है घर से निकलना होगा, जिस भी जिले में आपका एग्जामिनेशन सेंटर बीपीएससी की तरफ से जो है आपका बना गया है। देखिए, जब यहाँ पर आप लोग एग्जाम देने जाएंगे तो जो आपका ई एडमिट कार्ड होगा, क्योंकि जो आपका ई एडमिट कार्ड है वही आपका जो है फाइनल एडमिट कार्ड है। आपके ई एडमिट कार्ड में एक सेंटर का कोड जो है आपका दिया गया होगा, तो उस सेंटर का कोड का जो आपका डिटेल होगा, जो कि उस डिटेल में जो भी आपका स्कूल या फिर जो कॉलेज वगैरह है उसका नाम जो है आपको देखने को मिलेगा। तो 12 मार्च 2024 के बाद से जो आपका पोर्टल होगा, आप अपने पोर्टल को लॉगिन करेंगे तो जो आपका डैशबोर्ड होगा, डैशबोर्ड पर आपको जो है वो दिखाई देगा। जब यहाँ पर आप लोग एग्जाम देने जाएंगे तो जो आपका ई एडमिट कार्ड होगा, ई एडमिट कार्ड के साथ ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है यानी घोषणा पत्र आप यहाँ पर जो है वो देख पा रहे ये आपको जो है वो साथ में जो है वो लेकर जाना होगा। जो कि ये आपके घोषणा पत्र सभी कैंडिडेट को लेकर नहीं जाना है, बल्कि बल्कि जिनके फोटो और सिग्नेचर में जो आप लोग को यहाँ पर दिक्कत है, जो कि नीचे आपके उसके बारे में जो है वो जिक्र किया गया है, तो तभी ऐसे कंडीशन में ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है वो आपको यहाँ पर जो है वो लेकर जाना होगा। अन्यथा आप लोग को यहाँ पर डिक्लेरेशन फॉर्म से यानी घोषणा पत्र से किसी भी तरीके का आपको यहाँ पर जो है वो लेना देना नहीं है। अब यहाँ पर देखिए, बहुत सारे कैंडिडेट का इस तरीके का मैसेज है कि हमारा जो फोटो है इस तरीके से है, ब्राइटनेस उसका ज़्यादा हो गया है या फिर धुंधला वगैरह हो गया है, फिर सिग्नेचर छोटा है, इस तरीके से एक्स वाई जेड बहुत सारे आपके रीजन है। तो क्या वो आपका एडमिट कार्ड जो है वो चल जाएगा या फिर आप लोग को यहाँ पर घोषणा पत्र जो है वो लेकर जो है वो जाना होगा। तो इसी चीज़ को लेकर बात करेंगे और फोटो और सिग्नेचर को लेकर भी जो है हम यहाँ पर जो है वो देखेंगे कि यदि इस तरीके का आपका फोटो है तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और यदि इस तरीके का फोटो और सिग्नेचर है तो निश्चित तौर पर आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन फॉर्म अपने साथ जो है वो लेकर जाना होगा। और इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका डिक्लेरेशन फॉर्म है नीचे ही आपका यहाँ पर जो है आपका बोला गया कि जो आपका ई प्रवेश पत्र होगा यानी जो आपके ई एडमिट कार्ड है, ये ई एडमिट कार्ड में जो आपका फोटो और सिग्नेचर है, यदि मान लीजिए जो आपका ई एडमिट कार्ड में फोटो है किसी अन्य कैंडिडेट का है यानी आपके फोटो के स्थान पर किसी दूसरे व्यक्ति का फोटो है, तब ऐसे कंडीशन में ये जो आपके घोषणा पत्र है आपको जो है वो लेकर जाना होगा। और यदि मान लीजिए जो आपका फोटो एडमिट कार्ड में है वो आपका अस्पष्ट है यानी फोटो तो आपका ही है लेकिन वो आपका क्लियर ही नहीं हो पा रहा है कि वो आपका ही फोटो है, तब ऐसे कंडीशन में ये जो आपके घोषणा पत्र है वो आपको जो है वो लेकर जाना होगा। अपठनी, अपठनी का मतलब है कि जो आप सिग्नेचर किए हैं और जो आपका ई एडमिट कार्ड में जो आपका सिग्नेचर है वो आपका पढ़ा ही नहीं पा रहा है कि वो आपका ही सिग्नेचर है और आप ही सिग्नेचर जो है किए हैं, तब ऐसे कंडीशन में ये जो आपके घोषणा पत्र है वो आपको जो है वो लेकर जाना है। और यहाँ पर रिक्त है, रिक्त का मतलब यह है कि जो आपके एडमिट कार्ड में जो आपका फोटो और सिग्नेचर है वो आपका बिल्कुल खाली है, आपके एडमिट कार्ड में आपका फोटो और सिग्नेचर है ही नहीं, तब ऐसे कंडीशन में ये जो आपके घोषणा पत्र है आपको जो है वो लेकर जाना होगा। अब यहाँ पर आप लोग बोलेंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है कि किसी के एडमिट कार्ड में फोटो फोटो और सिग्नेचर आपका नहीं है। तो देखिए बहुत सारे आपके टेक्निकल इशू होते हैं जिसके कारण से बहुत सारे इस तरीके के कैंडिडेट होते हैं कि आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें आपका फोटो और सिग्नेचर आपका यहाँ पर नहीं रहता है। तो ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है आपको यहाँ पर जो है वो लेकर जाना होगा। अब यहाँ पर नीचे देखेंगे तो यहाँ पर जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है इसमें आप अपना फोटो जो है वो चिपकाएंगे और इस फोटो में आप यहाँ पर जो राजपत्रित पदाधिकारी होंगे यानी गजेटेड ऑफिसर्स होंगे उनसे आप यहाँ पर अटेस्टेड करवाएंगे और यहाँ पर आप अपना हिंदी और यहाँ पर आप इंग्लिश में जो है आप अपना सिग्नेचर जो है करेंगे। देखिए ये जो आपके राजपत्रित पदाधिकारी हैं इसको लेकर भी बहुत सारे कैंडिडेट आप लोग चिंतित होते हैं कि हम अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं या फिर बिहार के रहने वाले हैं, हम अभी वर्तमान में दूसरे स्टेट में जो है वो रहते हैं और वहाँ से हम यहाँ पर आएंगे जो है एग्जाम वगैरह जो है वो देने, तो हम क्या बिहार के जो अधिकारी होंगे या जो राजपत्रित पदाधिकारी हैं क्या सिर्फ उनसे ही अटेस्टेड करवाएंगे? तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप कहीं भी रह रहे हैं और कहीं के भी रहने वाले हैं और किसी भी आप राजपत्रित पदाधिकारी से अटेस्टेड करवा लेते हैं वो आपका यहाँ पर जो है वो चल जाएगा। तो इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, किसी भी राजपत्रित पदाधिकारी से आप यहाँ पर अटेस्टेड करवा करवाएंगे और कहीं के भी आप रहने वाले हैं और कहीं पर भी रह रहे हैं और कहीं के अधिकारी से आप यहाँ पर अटेस्टेड करवाएंगे वो आपका यहाँ पर चल जाएगा, कोई यहाँ पर जो है आपका दिक्कत नहीं होगा। ये तो आपके जो डिक्लेरेशन फॉर्म है उसको लेकर यहाँ पर आपका हो गया। अब यहाँ पर जो आपके फोटो और जो आपके सिग्नेचर है उसको लेकर हम यहाँ पर जो है वो देख लेते हैं। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आप फोटो देखेंगे तो यदि मान लीजिए आपका एडमिट कार्ड में इस तरीके का आपका फोटो है तो आपको लगेगा ये तो मेरा फोटो चल ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो आपका चेहरा हो या फिर जो आपके चेहरे का बनावट हो वो तो आपके जैसा बिल्कुल यहाँ पर सेम है, क्योंकि आप अपना चेहरा मतलब आप अपना फोटो और आप अपना एडमिट कार्ड बार बार देख रहे हैं तो आपको लग रहा है कि ये तो मेरा ही है, बिल्कुल यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन इस तरीके का आपका फोटो है तो ये आपका दिक्कत होगा और आपका जो घोषणा पत्र है यदि ऐसा फोटो आपके एडमिट कार्ड में होगा तो आपको घोषणा पत्र जो है वो लेकर जाना होगा, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें जो आपका चेहरा वगैरह हो या फिर यहाँ पर आप नाक वगैरह देखेंगे तो पूरा उस तरीके का क्लियर नहीं है और यहाँ पर भी देखेंगे तो पूरा यहाँ पर व्हाइट व्हाइट जो है आपका बिल्कुल इससे जो है आपका मिल चुका है, क्योंकि जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर होंगे वो तो आपको नहीं पहचान रहे। यदि मान लीजिए वो पहचानते होते या फिर आपके अगल बगल एग्जामिनेशन सेंटर होता तो वो तो जान जाते कि नहीं ये आपका ही फोटो है, तो वो आसानी से जो है मैनेज कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर निश्चित तौर पर यदि इस तरीके का आपका एडमिट कार्ड में फोटो होगा तो ये आपका फोटो नहीं चलेगा, जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे घोषणा पत्र आपको जो है वो लेकर जाना होगा। अब यहाँ पर दूसरे वाले फोटो में देखेंगे तो इसमें हम यस भी लगाए हैं और यहाँ पर नो भी लगाए हैं। यदि आप इस फोटो को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो इस फोटो में आपका क्लियर हो पा रहा है कि इस फोटो में किस तरीके से आपका यहाँ पर फोटो जो है आपका है। तो यदि मान लीजिए इस तरीके का फोटो हो या फिर इससे थोड़ा सा आपका अच्छा फोटो है, उसमें आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें आपका फोटो वगैरह जो है आपका दिख रहा है, तब ऐसे कंडीशन में ये जो आपका फोटो है वो आपका यहाँ पर चल जाएगा। बाकी यदि मान लीजिए इस इसी तरीके का फोटो हो या फिर इससे थोड़ा सा भी आपका फोटो डाउन है तो ये आपका जो है वो नहीं चलेगा और ये आपका फोटो नहीं चलेगा तो जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे वो आपको जो है वो लेकर जाना होगा। क्योंकि आप इसमें इस फोटो में आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें जो आपका आँख है वो आपका नहीं दिख रहा है और इसमें आप थोड़ा सा मतलब यहाँ पर वोट वगैरह भी देखेंगे तो मतलब थोड़ा सा क्लियर हो रहा हो रहा है, लेकिन उतने अच्छे से क्लियर नहीं हो रहा है। लेकिन इसमें आँख वगैरह आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ भी आपका क्लियर नहीं हो पा रहा है। तो यदि मान लीजिए इस तरीके का फोटो या फिर इससे थोड़ा सा आपका फोटो एडमिट कार्ड में आपका डाउन है तो आप अपने साथ जो आपके घोषणा पत्र है वो आपको जो है वो लेकर जाना होगा। तो और यदि मान लीजिए इससे थोड़ा सा आपका अच्छा फोटो है तो वो आपका यहाँ पर जो है वो चल जाएगा। कोई यहाँ पर फोटो को लेकर बहुत ज़्यादा आपका यहाँ पर दिक्कत नहीं होगा कि आपका फोटो एकदम बिल्कुल एच डी क्वालिटी में जो है वो चाहिए, ऐसा वहाँ पर डिमांड नहीं किया जाएगा कि आपका एच डी क्वालिटी में होगा तभी आपका मैनेज जो है आपका होगा, अन्यथा आपका वहाँ पर जो है वो डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो मांगेंगे, ऐसा आपका बिल्कुल जो है आपका नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं कि आप लोग बोलते हैं कि अरे फोटो को लेकर कोई उतना दिक्कत नहीं है, आईडी हम दिखा देंगे, एडमिट कार्ड दिखा देंगे और हम ही कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर जो है मेरा चल जाएगा, क्योंकि बगल में आपका लाइव फोटो आपका रहता है। तो देखिए आप यदि इस तरीके से सोच रहे हैं तो बिल्कुल आप यहाँ पर गलत करें, क्योंकि बहुत सारे जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर होते हैं वहाँ पर इस चीज़ को उतना मतलब ध्यान दिया जाता है, लेकिन उतने अच्छे से ध्यान नहीं दिया जाता है। लेकिन यदि मान लीजिए जब आपका एग्जामिनेशन सेंटर पर एंट्री आपका लिया जा रहा है और वहाँ पर आपका स्टार्टिंग में ही एंट्री आपका होने लगा और जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर पर जो भी आपका एंट्री ले रहे हैं और आपके एडमिट कार्ड में फोटो देखे और इस तरीके से है, क्योंकि उन लोग को तो उन लोग को तो ट्रेनिंग दिया गया रहता है और वो लोग जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे उनको बताया जाता है कि बहुत सारे कैंडिडेट डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो जमा करेंगे और उनको ये भी बताया जाता है कि किस लिए वो जो है वो डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो जमा करेंगे और उस डिक्लेरेशन फॉर्म को जो आपके राजपत्रित पदाधिकारी होंगे उनसे अटेस्टेड जो है होना चाहिए। तो यदि मान लीजिए इस तरीके का आपका दिक्कत होता है एडमिट कार्ड में फोटो को लेकर और वो यदि जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म है वो यदि मांग लिए तब फिर आप यहाँ वहाँ पर क्या करेंगे, कुछ भी आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप फिर प्रिंट निकलवाने जाएंगे, फिर पता नहीं किससे आप अटेस्टेड करवाएंगे, तब तक तो यहाँ पर जो आपका समय होगा वो आपका यहाँ पर जो है वो निकल जाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पर कोशिश करिएगा, आपको अपने से थोड़ा सा भी लगता है कि मेरा फोटो और मेरा जो सिग्नेचर है उसमें दिक्कत है, तब ये जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे ऊपर जो हमने आपको यहाँ पर दिखाया, ये आप अपने पास जो है वो डिक्लेरेशन फॉर्म रख लीजिएगा। देखिए जो आपके ये घोषणा पत्र है ये आपके लिए ही बनाया गया है कि आपका जो फोटो और जो आपका सिग्नेचर है उसमें कोई यहाँ पर जो है आपका दिक्कत है तो आप एक घोषणा पत्र लेकर जाएंगे तो बहुत आसानी से आप अपना पेपर जो है वो दे देंगे, कोई भी आपको यहाँ पर जो है वो नहीं रोकेगा, ना ही जो है आप लोग को यहाँ पर जो है वो टोकेगा। तो इस चीज़ को लेकर आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये आपका फोटो को लेकर हो गया। और यहाँ पर यदि मान लीजिए जैसे ये आपका फोटो है और इस फोटो में जो आपका एडमिट कार्ड का फोटो होगा उसमें मान लीजिए इतना आपका हिस्सा, इधर का जो आपका हिस्सा है वो आपका यहाँ पर कट कट गया है, तब ऐसे कंडीशन में भी जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे वो आपको जो है वो लेकर जाना होगा, क्योंकि ये जो आपका इतना फोटो है ये आपका फोटो एडमिट कार्ड में जो है वो आपका नहीं आया है। और यदि मान लीजिए यहाँ पर रिक्त को लेकर कि यदि आपका फोटो और सिग्नेचर वो आपका बिल्कुल यहाँ पर रिक्त है, तब तो ऐसे कंडीशन में तो आपको यहाँ पर पूरा एकदम कंपलसरी है कि आपको यहाँ पर जो डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे वो आपको यहाँ पर जो है वो लेकर जाना होगा। अब यहाँ पर सिग्नेचर को लेकर आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपने सिग्नेचर को देखेंगे तो आपको लगेगा कि मेरा तो यहाँ पर सिग्नेचर किया हुआ है, लेकिन आप इसे पढ़ ही नहीं पाएंगे कि यहाँ पर आपका सिग्नेचर आपका क्या जो है वो आपका किया गया है। और यदि इस तरीके का आपका सिग्नेचर है तो जो आपके डिक्लेरेशन फॉर्म होंगे वो आपको यहाँ पर जो है वो लेकर जाना होगा। बहुत सारे कैंडिडेट जो आपका सिग्नेचर होता है उसको छोटा को लेकर आप लोग सोचते हैं कि मेरा सिग्नेचर जो है बहुत ज़्यादा छोटा है तो क्या हमें डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो लेकर जाना होगा, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। जो आपका सिग्नेचर है वो आपका सिग्नेचर बड़ा या फिर छोटा से यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। छोटा आपका सिग्नेचर है वो आपका सिग्नेचर पढ़ा जा रहा है कि आप अपना सिग्नेचर किस तरीके से किए हैं और क्या आप जो है वो सिग्नेचर किए हैं।
तो वो आपका यहाँ पर जो है वो चल जाएगा, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। और देखिए सिग्नेचर को लेकर कोई उतना बड़ा यहाँ पर इशू भी आपका नहीं होता है। मेन जो आपका यहाँ पर जांच किया जाएगा, फिर एडमिट कार्ड में जो आपका देखा जाएगा, जो आपका फोटो होगा वही आपका जो है मेन आपका जो फोटो होगा एडमिट कार्ड में उसी पर जो है आपका ध्यान रहता है। सिग्नेचर वगैरह को कोई यहाँ पर जो है उतना मतलब विशेष तौर पर आपका ध्यान नहीं देता है। बाकी यदि मान लीजिए आपका यहाँ पर बिल्कुल ही सिग्नेचर कुछ पढ़ा ही नहीं जा रहा है, तब यहाँ पर आप डिक्लेरेशन फॉर्म लेकर जाएंगे तो वो आपके लिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है वो सही रहेगा। ये हो गया आपके डिक्लेरेशन फॉर्म को लेकर। बाकी आप सभी लोग पूरा कोशिश करिएगा कि आप यहाँ पर एग्जाम जो है वो देने जाएं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट होते हैं क्योंकि जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर है वो आपके यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दूर बीपीएससी की तरफ से बनाए गए हैं। तो आप लोग यहाँ पर मन में सोच लिए होंगे कि इस बार हम यहाँ पर एग्जाम देने नहीं जाएंगे, बल्कि जो आपका टीआरई फोर्थ होगा उसमें हम यहाँ पर जो है एग्जाम देने जाएंगे। यदि आप ऐसा सोचकर एग्जाम जो है वो नहीं देने जा रहे हैं और टीआरई फोर को लेकर आप यहाँ पर सोच रहे हैं तो बिल्कुल आप यहाँ पर गलत करें, क्योंकि बीपीएससी की तरफ से जो भी आपके एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं उसमें जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर होते हैं काफ़ी ज़्यादा दूर आपका बीपीएससी की तरफ से भेजा जाता है। यदि बिहार की जो मूल निवासी, मूल निवासी जो फीमेल हैं उनका आप एग्जामिनेशन सेंटर देखेंगे तो बगल के बगल वाले जिले में बना दिए जाते हैं, नहीं तो सबका एग्जामिनेशन सेंटर बीपीएससी की तरफ से जितने भी एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं सभी में एग्जामिनेशन सेंटर इसी तरी-, इसी तरीके से बीपीएससी की तरफ से जो है आपका भेजा जाता है। तो इसलिए जो आपका टीआरई फोर का जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा वो भी आपका इसी तरीके से जो है आपका दूर रहेगा। हालांकि ऐसा हो सकता है कि इस बार आपका टीआरई थर्ड में बारह जो आपके जिले हैं उस जिले में बीपीएससी की तरफ से एग्जामिनेशन सेंटर नहीं बनाया गया है, तो अगले बार सभी जिले में आपके एग्जामिनेशन सेंटर बनाए जाएंगे, तो हो सकता है कि थोड़ा सा आपका नज़दीक रहे, लेकिन बीपीएससी की तरफ से कभी भी आपके नज़दीक एग्जामिनेशन सेंटर नहीं बनाए जाते हैं, हमेशा जो है आपके एग्जामिनेशन सेंटर दूर ही बीपीएससी की तरफ से जो है आपका भेजा जाता है। इसीलिए हम यहाँ पर करें कि पूरा कोशिश करेगा कि आप लोग यहाँ पर एग्जाम देने जाएँ, क्योंकि वैकेंसी आपकी बहुत अच्छी खासी है और एक तरीके से कैंडिडेट का देखेंगे तो कैंडिडेट का संख्या भी उतना ज़्यादा आपका यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर कम समय में जो आपका एग्जाम है वो आपका यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से जो है आपका लिया जा रहा है। बाकी आप लोग का यदि तैयारी उस तरीके का नहीं होगा तो आप यहाँ पर उसके लिए सोच सकते हैं। बाकी आप लोग का तैयारी सही है और बहुत अच्छे तरीके से आप यहाँ पर तैयारी किए हैं, लेकिन एग्जामिनेशन सेंटर को लेकर आप यहाँ पर पीछे हट रहे हैं, तो आप ऐसा मत करिएगा, आप यहाँ पर एग्जाम देने जो है वो जाइएगा। और आप सभी लोग को ऑल the best, बहुत अच्छे तरीके से आप अपना पेपर जो है वो दीजिएगा, और ताकि जो आपका टीआरई थर्ड है इसमें आप लोग यहाँ पर सिलेक्शन जो है आपका हो जाए, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आपका समय भी बीपीएससी की तरफ से नहीं लिया जाएगा। यही जो आपका मार्च महीना चला है तो इसी महीने के लास्ट तक बीपीएससी की तरफ से आपका रिजल्ट भी जो है वो जारी कर दिया जाएगा, ताकि जो आपका अप्रैल, जो आपका विद्यालय का नया सेशन आपका अप्रैल से स्टार्ट होता है, तो उस नए सेशन से आप लोग को यहाँ पर जो विद्यालय होगा उसमें यहाँ पर भेजने का काम आपका शिक्षा विभाग की तरफ से जो है वो किया जाएगा। और इसी टारगेट के साथ बीपीएससी की तरफ से बीपीएससी को पूरा यहाँ पर जिम्मेदारी दिया गया है कि इतने कम समय में आप यहाँ पर एग्जाम जो है टीआरई थर्ड का जो है कंडक्ट करा लीजिए। तो ये आपका मेन डिक्लेरेशन फॉर्म को लेकर हो गया। बाकी जो आपके एग्जामिनेशन सेंटर है उसको लेकर यहाँ पर आपका हो गया। बारह तारीख से आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर का डिटेल जो है वो देख सकेंगे। बाकी अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी आपके अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन आते हैं, बाकी आपको भी एग्जाम जो सेंटर हो या फिर कोई आपका एग्जामिनेशन सेंटर वगैरह को लेकर कोई आपका दिक्कत वगैरह हो या फिर कोई आपका डाउट वगैरह हो तो कमेंट में अपना डाउट वगैरह जो है वो शेयर कर दीजिएगा। बाकी अभी तक इस platform right to education India जो है सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.